नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ निशा। पटना में प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इसको लेकर केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के एक्यूआई रिपोर्ट में प्रदूषण का स्तर तीन सौ पचासी बताया गया है, जिसे देखते हुए अब पटना में जितने भी निजी स्कूल हैं, सभी स्कूलों में जो बसें होंगी वो भी CNG से चलने वाली होंगी। इसको लेकर निर्देश जारी कर दिए गए हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि एक माह का सभी स्कूलों को समय दिया गया है कि एक महीने के अंदर जितनी भी सुरक्षा मानकें हैं उन्हें पूरी कर ली जाए, ताकि बच्चों को भी कोई परेशानी ना हो। आपको बताते चले कि पटना में निजी विद्यालयों में चल रहे स्कूली वाहनों को चरणवार CNG में बदलना है, जिसको लेकर एक माह में वाहनों में स्पीड गवर्नर लगाने, परमिट, बीमा, पॉल्यूशन सर्टिफिकेट और फिटनेस का पालन करना अनिवार्य है, वरना एक माह के बाद जांच के दौरान सुरक्षा मानकों का पालन नहीं करने पर कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर परिवहन के सचिव पंकज कुमार पाल ने निजी विद्यालय प्राचार्य और प्रबंधकों के साथ वाहनों को CNG में परिवर्तित करने के संबंध में कहा कि पटना शहर को प्रदूषण मुक्त बनाने और सड़क सुरक्षा संबंधित नियमों और मानकों का पालन करना जरूरी है। उन्होंने कहा कि एयर क्वालिटी इंडेक्स की स्थिति चिंताजनक है, जिसके वजह से हमें बच्चों की सुरक्षा भी देखनी है। साथ ही साथ परिवहन सचिव ने यह भी कहा कि सभी निजी विद्यालय प्रबंधन को एक महीने में वाहनों में स्पीड गवर्नर, परमिट और जितने भी जरूरी प्रमाण पत्र हैं सभी पूरा कर लेना है, तभी जाकर उन्हें परमिट मिलेगी। बताया जा रहा है कि बच्चों को ले जाने व लाने के लिए छोटे वाहन, auto rickshaw, Maruti, Omni van, Tata, Tata Ace. आपको बताते चले कि जितने भी स्कूली बच्चों को लाने व ले जाने के लिए छोटे बड़े वाहन जिन जो भी हैं उन पर स्कूल वैन लिखना अनिवार्य होगा। साथ ही साथ उन वाहनों को भी मानकों का पालन करना अनिवार्य रहेगा। बैठक में डीएम चंद्रशेखर सिंह ने कहा कि जिला प्रशासन के द्वारा प्रदूषण नियंत्रण और सड़क सुरक्षा के लिए सभी कार्य किए जा रहे हैं। एक महीने के बाद पुनः समीक्षा की जाएगी, जिसके बाद कार्रवाई कर पूरा जायजा लिया जाएगा कि असल में जो भी वाहनें हैं उनमें सुरक्षा के मानकों का पूरा ख्याल रखा जा रहा है या नहीं रखा जा रहा है। आपको बता दें कि यह सिर्फ और सिर्फ प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए इन मानकों का ध्यान रखना काफी अनिवार्य बताया जा रहा है। साथ ही साथ आपको बताते चले कि राज्य परिवहन आयुक्त सीमा त्रिपाठी ने कहा कि विद्यालय वाहनों के लिए निर्धारित मानकों का अनुपालन अनिवार्य है। स्कूल में चलने वाली बस के अलावा लीज या भाड़ा वाली बसों को पीछे और सामने स्पष्ट रूप से ऑन स्कूल ड्यूटी लिखना होगा। स्पीड गवर्नर होने से अधिकतम गति सीमा 40 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। सभी वाहनों में प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स, वीएलटीडी और पैनिक बटन लगाना अनिवार्य रहेगा। तो अब पटना को भी प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए बिहार सरकार के द्वारा लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं एक्यूआई लेवल का जो स्तर है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसे कम करने को लेकर अब जो निजी स्कूल हैं उनके बसों को भी CNG से संचालित करना अनिवार्य होगा। साथ ही साथ इसको लेकर सभी स्कूलों को एक माह का समय दिया गया है। एक माह में वे सभी सुरक्षा मानकों को पूरा कर लें ताकि आगे चलकर कोई परेशानी ना हो। अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।